राहुल जी मैं केवल एक विधिक तोर पे आपको बात कहना चाहता हूँ बाला साथ ठाकरे जिन्दा होते ना और एक महिला को अगर हराम खोर कह दिया जाता तो शिवसेना में एक प्रेस विग्यप्ति आती कि संजे राओ तब शिवसेना में नहीं रहे और आज हम देख रहे हैं कि किस तरह से अब शब्द कहने के बाद हराम कोर को नौटी बनाया जा रहा है मैं अभिविक्ति की आजादी आपको आज तक पे समझाता हूँ मैं कहता हूँ तू तू धवठा करें और मैं कहता हूँ संजे राओ तू की महिला का अपमान किया है आप हो सकता है कि इससे आहत हो जाएं लेकिन ये कोई अपराद नहीं है ये मेरी अभिवक्ति के आजादी है जब तक मैं भरका हूँ ना और आज तक पे इसलिए मैं कहता हूँ तू और थू और अगर हिम्मत है तो एफायार करिये बेबी पेंग्विन पे एफायार तू कहने पे एफायार जहां पे जो है लोगतंत्र की जो मूल भावना उसको ठेस पहुच रही है और दुख कब होता है आज कुछ ऐसे पत्रकार है जो रुपए देखे भी कहते है मेरा सत्य चानल देखो तो लोग देखते नहीं है उन्होंने हाई कोई बात नहीं करी महिला सम्मान की कोई बात नहीं करी आज वो भूल गए कि नरेंदर मोदी जी के लिए चोर शब्द का इस्तमाल किया जाता था तो मैं कहता हूँ कि राहूल गामदी को अजीद कारवा सोज़ागा चाहिए चिक है आशुतों जी जवाब दीजे मुझे बड़ी खुशी होती है कि हमारे मित्र जो है गवराव भाटिया भी सत्य हिंदी चैनल देखते हैं बड़ अच्छा लगा उनकी बातों को सुनकर कि वो उसके घ्यान से देखते हैं बल्कि उसके गवर भी करते हैं पत्रकारीता है तो आप से देखते हूं इनकी सरकार को खुरिदा नहीं जा सकता है प्रचार में लग गए अपना प्रचार इंपॉर्टन हो गया चलिए तॉपिक पाइए अपने नजर में बाकी दुनिया बेकार आप ही महान लेकिन मुझे ये बताइए नसर आपने भी तो शिवसेना की गुंदागर्दी पे कितने कारिक्रम किये हैं क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने हारी पीडी ने आपकी पत्रकारता नहीं देखी है आप लोग क्या एक तरफा नहीं लिखते हैं बातों को यह क्यों आप ऐसा कैसे कर सकते हैं अगर किसी पर नार्कोटिक्स आट के तहट केस चल रहा है वो आरोपी है और आप कंगना रणाउट से तुलना करने लगते हैं जो आप संजराउट में उसको दोराना नहीं चाहती ग पर एक बड़ों पर बहुत मुखर होकर बोलते थे अजिना जी वो डिपेंड करता है क्यों सी महीला गांधी परिवार की महीला होगी तो आ जाएंगे ज़िए कैसे अप्शब्द बोले गए इसका इसका कोई मतलब है और फिर कह रहा है नॉटी था मैं तो नॉटी कह रहा संजय राउत ने जो बात कही है उसके लिए संजय राउत को सी रपी सी के तहट जो भी सजा मिलनी चाहिए उस बाशा को उस भाशा को दुनिया का कोई आदमी जो है उसको जस्टिफाइग नहीं कर सकता है लेकिन मेरे एक सवाल का जवाब दे दीजिए करपया आप लोग औ अगर शारुब खान ने आमिर खान ने सैफ अली खान ने सलमान खान ने अगर मुंबई को प्योक के बोला होता तो आज गरो भातिया क्या कर रहे होते उर्ट मोंग और उफ्थर नहीं पेके गया हुते जब आमिर खान के ने कहा था की पतनी का जिक्र करते हुए तो सब्सक्राइब नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकष्यप हमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले